law of thoughts के इस lecture series में आज हम thoughts के against available एक दूसरे defense के बारे में बात करेंगे हमने अब तक के videos में waterhalten के अप्नी फेट नूए है के आडन् से एंउड, तब दूस्아टोपता के बात के में घम तक कोईज, तबूखके उन्यअग सबक्ष श्राम थाइ। नेगलिजिन्स इन सभी टॉपिक्स को डीटेल में कवर कर लिया है और अपने प्रिविएस वीडियो में हमने नेगलिजिन्स के कंप्लीट कॉंसेप्ट को विच एक्जाम्पल्स एंड केस लॉज पड़ा है कॉंट्रिबूटरी नेगलिजिन्स को भी हमने पड़ लिया आज हम एक दूसरे डिफेंस के बारे में बात करेंगे विच इज अवलेबल चुदी तॉट सीजर तुदी रॉंग डूवर जो की क्या है एक्सतर्पी एक्सतर्पी कॉसा नौन ओरिटर एक्सियो यह एक लेटिन मेग्सिम है जिसे हम कहते हैं इलिगालिटी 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 विच इवेलिबल चुदी डिफेंडेंट और इस डिफेंट्स का यूस करके डिफेंडेंट्स अंपंशेशन पे करने से बच सकता है इस मैगजिम का जो मतलब है वो है फ्रॉम एन इम्मोरिल कॉज इम्मोरिल कॉज नो अक्षिन अराइस नो अक्षिन अराइस वाट दिस अमीन? इप दी बेसिस अफ एक्षिन वाइ प्लेंटिफ इस अल्लॉफुल कॉंट्राक्ट तो यदि जो प्लेंटिफ है उस प्लेंटिफ का जो बेसिस अफ एक्षिन है जिस अक्ट को उसने किया वही अनलॉफुल था इट वोज इल्लीगल बेसिस अफ एक्षिन अफ एक्षिन अफ प्लेंटिफ इस इल्लिगल यजी था है, रूजए प्लेंटिफ इंसल्फ वो रॉंग्डूरूरूः। if it is proved by defendant that plaintiff himself was wrongdoer या जो basis of action है of plaintiff was of illegal in nature, वो illegal था, unlawful था, तो defendant, compensation pay करने से बच सकता है, यह जो background में आपको धुआ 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 दिखाई दे रहा है, यह कहीं किसी ने आग जलाया है उसके वज़े से, ऐसा हो रहा है, तो यह disturbances है, वीडियो बनाते समय है, ठीक है, तो इस defendant asserts that, यदि defendant यह प्रूफ करता है, कि जो claimant है, जो plaintiff है, he was himself a wrongdoer, वो एक wrongdoer था, तो वो damages पे करने के लिए libel नहीं होगा, then it doesn't mean that coach will declare himself free from all the liability, but he will not be libel under this, so simple सी बात है, एक स्टर्पी कौशा, नौन ओरिटर थाक्सियो, यह एक defense है, विच इस अवलेबल अगेंस दी defendant, जब dependent यह प्रूफ कर देगा, कि जो basis of action है, plaintiff का, वो illegal था, plaintiff की भी गलती थी, plaintiff himself was a wrongdoer, यह जो maxim है, it is slightly different from negligence, negligence में, जो plaintiff है, जब हम contributory negligence के बारे में बात कर रहे हैं, कि plaintiff का भी contribution था, he was also negligent, तो वहाँ पर उसका intention नहीं था, लेकिन यहाँ पर basically plaintiff जो है, उसका intention है, और उसका जो basis of action है, वो अपने आप में unlawful है, जैसे एक example, हमारे पास case है, Pitts vs. Hunt, Pitts vs. Hunt, what was let down in this case, इस case में क्या था, कि there was a rider who was 18 years of age, जो की 18 साल का था, he encouraged his friend, उसने अपने friend को, अपने दोस्त को encourage किया, जो की 16 साल का था, कि वो तेज बाइक चला है, under drunken conditions, consequently, their motorcycle met with an accident, the driver 16 years of age, died on the spot, the pillion driver, जो co-driver था, जिसने encourage किया था, अपने दोस्त को, to drive faster, in drunken stage, तो एक तो already, he was in drunken stage, और इसने उसे encourage कर दिया, कि आप तेज गाड़ी चला, जिसके बज़र से, accident होता है, और जो driver है, who was riding the bike, वो on the spot, expire हो जाता है, जो pillion driver है, यानि जो co-driver है, जिसने encourage किया था, उसे injuries आती है, और उसने जो है, suit file किया, compensation claim करने के लिए, from the relatives of diseased person, तो इस plea को, इस petition को reject कर दिया गया, क्योंकि यहाँ पे, जो friend था, he was himself a wrongdoer, who encouraged the diseased person, to drive faster, even in the drunken state, तो यह था, extirpid causa, non-orator axio, जिसे हम illegality भी कहते हैं, और इसका मतलब है, कि अगर आपका जो intention है, जो आपका cause of action है, वही immoral है, वही illegal है, तो आप compensation claim नहीं कर सकती हो, and you will not be awarded by compensation, ठीक है, So, this is all about today's lecture, आज के इस वीडियो में, हमने, extirpid causa, non-orator axio को, retail में समझा, कभी-कभी, आपके question paper में, इस defense को, shot में लिखने के लिए, आ जाता है, तो अगर ये वीडियो, आपको informative लगी है, इतने hurdles के, बावजूद, मैं आपके लिए, वीडियो ला रहा हूं, तो प्लीज, इस effort को देखते हुए, आप channel subscribe करिए, वीडियो को like करिए, और इसे, जादे जादे share करिए, आप देखिए, कहीं दूर, खेट की कटाई हो रही है, तो ये sound भी आ रहा है, मैं अपने तरफ से, पूरी कोशिश करता हूँ, कि background noise को, कम से कम कर्टी, लेकिन फिर भी अगर background noise आता है, तो उसके लिए, sorry, और मैं ऐसे ही, आपके लिए videos लाता रहूँगा, please do subscribe के चैनल, like करिए, और comment box में, अपने opinion ज़रूर शेर करिए, thank you, have a nice day,